So hey guys, welcome to Filmy Wizard. आज इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं top 10 most watch animated series on Netflix and Amazon Prime. So let's start the video without wasting your time. Number 10 पे है बी the beginning. 2018 से लेकर अब तक इसके 2 सीजन आ चुके हैं, जिसमें टोटल 18 एपिसोड हैं जो कि 20 से 25 मिनट तक की है। ये एक जापानीज साइकोलॉजिकल थ्रिलर सीरीज है जिसे नेटफ्लिक्स पर इंग्लिश में रिलीज किया गया है और इस सीरीज को IMDb rating मिली है 7.2 आउट ऑफ 10। तो इस सीरीज में स्टोरी दिखाई गई है एक मिस्टीरियस ऑर्गेनाइजेशन और एक सीरियल किलर की, जो लोगों को बहुत ही मिस्टीरियस तरीके से मार रहा है। तो क्या ये ऑर्गेनाइजेशन उस सीरियल किलर को पकड़ पाती है या नहीं, ये सब इस सीरीज में दिखाया गया है। तो अगर आपको इस तरह की सीरीज देखना पसंद है तो आप इस सीरीज को चेकआउट कर सकते हैं।
डोना और ड्रैगन नाइट डेफियन अपने दुनिया को आने वाले बड़े खतरे से अपनी दुनिया को बचाना चाहते हैं।
तो आपको इस सीरीज में देखना है कि किस तरह के खतरे से उनको अपनी दुनिया को बचाना है।
नंबर 7 पर है अंडन। ये सीरीज रिलीज हुई थी 2019 में और इस सीरीज में टोटल 8 एपिसोड है जो 20 से 25 मिनट लंबी है और इस सीरीज को IMDb rating मिली है 8.2 आउट ऑफ 10। आप इस सीरीज को Amazon prime पर इंग्लिश सबटाइटल के साथ देख सकते हैं। और इस सीरीज की स्टोरी लाइन कुछ इस तरह से है कि एक लड़की बहुत ही बोरिंग जिंदगी जी रही हो, तभी उसे पता चलता है कि उसके अंदर टाइम ट्रेवल करने की एबिलिटी है।
हैं।
ये जानकर उसकी जिंदगी में किस तरह से टर्न एंड ट्विस्ट आता है ये देखने मिलेगा आपको इस सीरीज। हमारी अगली सीरीज का नाम है कैस्टेलवेनिया। 2017 में इसका पहला सीजन आया और अब तक इसके टोटल 4 सीजन आ चुके हैं। इस सीरीज को नेटफ्लिक्स पर इंग्लिश में रिलीज किया गया है। इस सीरीज के टोटल 32 एपिसोड, हर एपिसोड का लेंथ 20 to 30 minute. इस सीरीज को IMDb rating मिली है 8.3 आउट ऑफ 10। इस सीरीज में एक ड्रैकुला नाम का बहुत ही पावरफुल कैरेक्टर है जो इस दुनिया के सारे इंसानों को ख़त्म करना चाहता है और इसके लिए वो एक जंग शुरू करता है और धीरे धीरे सारे छोटे शहरों को मारने लगता है।
तो चलिए चलते हैं अपने लिस्ट की अगली सीरीज की तरफ, जिसका नाम है the dragon Prince और इस सीरीज के अब तक टोटल 3 सीजन आ चुके हैं।
और अच्छी बात यह है इस सीरीज को नेटफ्लिक्स पर हिंदी में भी रिलीज किया गया है। इस सीरीज के टोटल 27 एपिसोड है, 20 to 30 minute each. इस सीरीज को IMDb rating मिले है 8.4 आउट ऑफ 10। और इस सीरीज में ऐसी दुनिया को दिखाया गया है जहां आधे लैंड पे इंसान और आधे लैंड पे एल्फ्स और ड्रैगन रहते हैं
और जल्द ही इन दोनों में युद्ध होने वाला है।
हमारी अगली सीरीज का नाम है ट्रोल हंटर। इस सीरीज का फर्स्ट सीजन 2016 में रिलीज हुआ था और अब तक इसके टोटल 3 सीजन आ चुके हैं जिसमें टोटल
52 एपिसोड है और इस सीरीज को नेटफ्लिक्स ने हिंदी में भी रिलीज किया है।
ये एक एडवेंचरस सीरीज है। इस सीरीज में एक लड़के को एक जादुई चीज मिलती है और दो दुनिया खत्म होने वाली है। क्या ये लड़का इन दोनों दुनिया को बचा पाता है या नहीं, ये जानने मिलेगा आपको इस सीरीज में। नंबर 3 नंबर 3 की सीरीज का नाम है लव डेथ रोबोट। 2019 से आ रही इस सीरीज के अब तक टोटल 2 सीजन आ चुके हैं, जिसमें टोटल 26 एपिसोड है, 5 to 20 minute. इस सीरीज को Netflix ने बहुत ही अच्छी हिंदी डब के साथ रिलीज किया है। IMDb पर इसको रेटिंग मिले हैं 8.5 आउट ऑफ 10। ये एक sci-fi action adventure series है, Netflix की अब तक की बेस्ट एनिमेटेड सीरीज। तो मैं चाहता हूं आप इस सीरीज को बिना जाने फर्स्ट टाइम एंजॉय करें। तो हमारी अगली टीवी शो का नाम है बोजैक हॉर्समैन। इस सीरीज का पहला सीजन 2014 में आया था और अब तक इसके टोटल 6 सीजन आ चुके हैं, जिसमें टोटल 77 एपिसोड है, 25 मिनट ईच। मैं इसकी स्टोरी के बारे में बिल्कुल भी स्पॉइलर नहीं देना चाहता। अगर आप मेंटली स्ट्रांग है तभी इस सीरीज को देखना। हमारी लिस्ट की आखिरी और नंबर 1 सीरीज का नाम है इनविंसिबल, जो हाल ही में Amazon prime पर रिलीज हुआ है। इस सीरीज को हिंदी में तो नहीं रिलीज किया गया है, लेकिन आप इस सीरीज को हिंदी सबटाइटल के साथ देख सकते हैं। इस सीरीज के टोटल 8 एपिसोड है, 40 to 50 minute each. ये एक adult animated super hero series है। इस सीरीज की स्टोरी की बात करें तो इस सीरीज में एक टीनेजर लड़के को दिखाया गया है, जिसके फादर एक पावरफुल सुपर हीरो है और धीरे धीरे उसके अंदर भी सुपर पावर आने लगता है, लेकिन उसकी जिंदगी तब बदल जाती है
जब उसे पता चलता है कि उसके फादर वो सुपर हीरो नहीं है जो वो सोचता था।
बाकी की स्टोरी जानने के लिए आपको देखना होगा ये सीरीज। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।